मराठवणा के लोगों की जो डिमांड थी उसको मद्धिनजर रखते हुए हमने औरंगाबाद में केड़कर हॉस्पिल भी चलू किया है उसके बारे में जान कर देने के लिए मैं आपके सामने आया हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेख्स रोग सं अर्ण मुट्र दाग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं अरंगाबाद में लोगों की काफी डिमांड थी वहां से लोग मेरे अकोला में आते थे और उनकी डिमांड यह थी कि हमको बिना रिलेटिव्स बिना रिष्टेदार पेशेंट को रखने के अमने यह हस्पिटल में है यह हस्पिटल में आप सभी तरह के मनोरुगनों को दाखिल कर सकते उनका इलाज कर सकते हैं वैसे वहां वैसन वुक्ति का भी हमने डिपार्टमेंट चालू किया हूआ है और शराप के नशिले या गरत के नशिले या गांजा चरश अफू जो भ कि इनको देखने के लिए कोई नहीं है और उनका मानसिक संतुलन भीड़ा हुआ है उनको हॉस्पिल में रखने के जरुवत है घर में रख सकते नहीं है उनको भी हमारे आला कि आप रख सकते हैं वैसे अपार फ्रॉम मतलब यह मनोरुगुन छोड़के बाकि शराप और है उसको लेके बाहर नहीं आ सकते है उसको रखना का है तो उसके लिए भी कुछ दिन के लिए आप हमारेस्पियल में मनलुगुण को रख सकते हैं और आने के बाद में उसको वापस ले जासकते में जानकारी सभी आपकी जितने objeto groups होंगे जितने भी आपके contact होंगे उनको सभी को inform करो और रंगबाद मरातवडा के सभी लोगों को इंफर्मेशन दो ताकि ज़ादा से ज़ादा लोग इसका फायदा उठा सकेंगे हमारा जो मकसद है हमारा जो mission है हमारा जो vision है सबके लिए मांसिक्स वास्टेर वेसन मुक्त भारत और इसके लिए हम मेंटल पेशन्स का और वेसन लोगों का इलाश करते रहेते हैं इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा और आप हमारे पार्टन बन जाएगे चारा सा लोगों को जान करें दो ताकि एक भी व्यक्ति मराट वड़ा में बिना दवाईकार ने रहेगा वीडियो देखने के लिए बहुत भुधनेवाद थैंक यू वेरे मच